तो हमने पिछली वीडियो में हमने देखा था हमारी पंप डिस्प्लेसमेंट, उसमें हमने देखा था कि Effective Stroke Length word आ रहा था। Effective Stroke Length क्या आ रहा था, टर्म आ रहा था। वो क्या चीज़ होती है Effective Stroke Length, वो देखेंगे अब हम इस वीडियो में क्या होता है, ठीक है। इसमें थोड़ी सी तो अजम्पशंस भी ली हैं इसको जब बनाते हुए, Effective Stroke Length को बनाते हुए जैसे ड्राइव किया था वैसे। तो पहले देख लेते हैं Effective Stroke Length क्या होती है। तो मेरी स्ट्रोक लेंथ जो होती है ना ऊपर पॉलिश रोड स्ट्रोक लेंथ, वो होती है मेरी एक बारी में यहाँ से मान लो ऐसा रोड है और ये मेरी रोड है पॉलिश रोड, तो ये यहाँ एक बारी में तो पूरा डिप करेगी और एक बारी में पूरा ऊपर तक जाएगी। तो जो इतना स्पेस है ना, इतना स्पेस, इसको मैं बोलता हूँ अपना स्ट्रोक लेंथ, यानी मेरी एस, एक मेरी स्ट्रोक लेंथ कितनी लग रही है, नहीं सही है। ये होती है मेरी पॉलिश रोड स्ट्रोक लेंथ, जो मेरी किस में आती है, जो मेरी ऊपर जो पंप में रेटिंग आती है ना, सी ऐसे करके, सी एक सौ दस डी, दो सौ, दो सौ ले लो और सेवेंटी फोर। तो जो ये मेरी लास्ट वाली रहती है, ये मेरी वो वाली स्ट्रोक लेंथ गिवन रहती है, ठीक है। कैसे, जो मेरा एक बार पंप पूरा नीचे और एक बार पंप ऊपर, यानी जितना मेरा रोड क्या करती है ऑसिलेट करती है, और पूरी स्ट्रोक लेंथ एस होती है, ठीक है। पर अग-, ये जो मेरे नीचे होता है ना प्लंजर, प्लंजर भी तो ऑसिलेट कर रहा होगा इसके साथ, रोड के साथ, पर डिफरेंस रहता है बहुत ज़्यादा। ऊपर मेरा अगर एस एट्टी इंच है ना, एट्टी इंच, तो ज़रूरी नहीं है कि मेरा नीचे जो मेरा प्लंजर जो मेरा ऑसिलेट कर रहा है, जो मेरा ऑसिलेट कर रहा है उसकी भी एट्टी इंच हो, वो डिफर कर सकता है। डिफर कैसे कर सकता है, उसको हम बोलेंगे Effective Stroke Length। जो मेरी असलियत में स्ट्रोक लेंथ पहुँच रही है मेरी किस पे, प्लंजर पे, एट्टी से मान लो पहुँच रही है मेरी सेवेंटी, तो मेरी सेवेंटी Effective Stroke Length हुई, एट्टी नहीं हुई। जो मेरी असलियत में नीचे क्या पहुँची है, प्लंजर पे। अब ये डिफरेंस क्यों करता है, डिफरेंस मेरी तीन रीज़न की वजह से करता है। तीन रीजंस क्या है, एक तो है मेरा ट्यूबिंग स्ट्रेच। ट्यूबिंग स्ट्रेच क्या होता है, ये मेरा weight of fluid standing wall पे लगेगा और इसको क्या करेगा, नीचे की तरफ खींचेगा। मान लो मेरा वर्किंग बैरल यहाँ पे है, ठीक है, वर्किंग बैरल यहाँ पे है। अब स्ट्रेच की वजह से ये नीचे की तरफ शिफ्ट हो जाएगा, क्योंकि मेरी जो ट्यूबिंग है ना, ये जो ट्यूबिंग है ऊपर की, ये स्ट्रेच, स्ट्रेच हो गई और इसका क्या बढ़ गई, लेंथ बढ़ गई। लेंथ बढ़ने की वजह से मेरे जो ट्यूबिंग का जॉइंट यहाँ पे था ना वर्किंग बैरल के साथ, वो नीचे की तरफ आ गया। और जो मेरा ये है ना प्लंजर, प्लंजर तो वैसे ही है क्योंकि प्लंजर तो मेरा रोड के साथ फिक्स है। अगर सोचोगे आप रोड के साथ फिक्स है, ऐसा तो नहीं कि ये भी नीचे ही खींच जाएगा। तो मेरा क्या हो गया, इस कम हो गया एरिया, जो मेरा स्ट्रोक था ना वो ख-, कम हो गया। तो जो मेरा ट्यूबिंग स्ट्रेच रहता है ना, वो मेरा जो स्ट्रोक होता है ना वो कम कर देता है, डिक्रीज कर देता है, ठीक है। दूसरा है मेरा रोड स्ट्रेच।
दूसरा है मेरा क्या, रोड स्ट्रेच। रोड स्ट्रेच क्या होता है मेरा, जो ये मेरी सकर रोड होती है, ट्यूबिंग स्ट्रेच समझ में आ गया ना, सिंपल। मेरा ऊपर अगर ट्यूबिंग स्ट्रेच हुई तो मेरा Stroke Length क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। सिमिलरली आगे इस पे भी मेरा क्या पड़ेगा, फ्लूइड का लोड पड़ेगा इस पे भी, और मेरी ये क्या होएगी, रोड में एक्सपेंशन होएगी, रोड खींचेगी, रोड खींचने के बाद मेरी ये क्या हो जाएगी, नीचे की तरफ आ जाएगी, तो प्लंजर क्या हो जाएगा, थोड़ा नीचे की तरफ शिफ्ट हो जाएगा, यानी कि मेरा अब ये वाला स्ट्रोक भी कम हो गया, अब वो इतने ऊपर तक नहीं जाएगा। क्यों? क्योंकि मेरी रोड क्या हो गई, स्ट्रेच हो गई। तो रोड स्ट्रेच भी मेरा किसको कंट्रीब्यूट करेगा, वो क्या कर देगा, मेरी Stroke Length क्या कर देगा, कम कर देगा, जो ऊपर से आ रही है उसमें क्या कर देगा, कमी कर देगा। तीसरा है मेरा plunger over travel. Plunger over travel में क्या होता है, ये प्लंजर है ना, बिल्कुल नीचे तक ऐसे टच नहीं करता यूजुअली, मेरा यहाँ तक आता है, मान लो यहाँ तक मेरा फिक्स है, पर मेरा क्या होता है, जब मेरा इनर्शिया लगता है ना, एकदम से मैं नीचे लेके आ रहा हूँ, फिर इसको एकदम से वापस ऊपर की तरफ खींच रहा हूँ, तो एक इनर्शिया लगता है जिसको ये थोड़ा सा आगे ले जाता है कहीं बार, मतलब ऐसा फोर्स लगता है इनर्शिया, जैसे हम 11th class वगैरह में पढ़ते थे, थोड़ा सा आगे निकल जाता है उस फोर्स की वजह से, इसको बोलते हैं प्लंजर ओवर ट्रैवल, ठीक है। तो ये मेरा क्या, ये मेरा Stroke Length बढ़ा रहा है क्योंकि इसने एक्स्ट्रा वॉल्यूम बनाया है, और उन्होंने क्या किया था, वॉल्यूम डिक्रीज किया था, सिर्फ इसने प्लंजर ओवर ट्रैवल ने, प्लंजर ओवर ट्रैवल ने मेरा Stroke Length बढ़ाया है। क्यों? क्योंकि इसने ओवर ट्रैवल, क्यों इसने, क्योंकि मेरा इसने एक्स्ट्रा वॉल्यूम ऐड कर दिया। सो सिर्फ ये दोनों मेरे क्या करते हैं, डिक्रीज करते हैं, ये दोनों मेरे क्या, ये मेरा अकेला क्या करता है, ऐड करता है। तो अब अगर मैं अपना Effective Stroke Length का फॉर्मूला लिखूं तो एस पी मेरी Effective Stroke Length जो मैं ऊपर सरफेस से भेज रहा हूँ Stroke Length plus plunger over travel, E P मतलब प्लंजर ओवर ट्रैवल, ठीक है, माइनस ई टी, ई टी मैंने ट्यूबिंग स्ट्रेच और ई आर मैंने rod stretch, rod stretch, rod stretch, tubing stretch, plunger over travel. तो ये दोनों चीज़ें क्या हो गई, माइनस हो गई, और ये चीज़ क्या हो गई, ऐड हो गई। ये मेरा किसका फॉर्मूला बनता है, ये मेरा बनता है Effective Stroke Length, जो मेरी Effective Stroke Length रहती है, ठीक है, ठीक है। हम्म, तो ये हुआ मेरा S P is equal to S plus E P minus E T plus E R.
देखो कई बार मेरा क्या रहता है ना, मेरी ट्यूबिंग ना एंकर्ड रहती है नीचे से, या तो पैकर लगे रहेंगे या नीचे से एंकर्ड रहती है, कई बार लटकी नहीं रहती। तो उसमें मेरा ये एटी क्या हो जाता है, ट्यूबिंग स्ट्रेच मेरा जीरो के इक्वल हो जाता है, तो उसमें मैं ट्यूबिंग नहीं लेता। अगर मेरा क्वेश्चन में आ जाता है calculate effective stroke length and tubing is anchored, tubing anchored उसने बोला हुआ है, तो मैं एटी को इक्वल टू क्या ले लूँगा, जीरो ले लूँगा, क्योंकि मेरी वो वहाँ पे फिक्स हो गई। ठीक है, इतनी बात क्लियर। ये मेरा फॉर्मूला हो गया S P is equal to S plus E P minus E T plus E R. अब देखते हैं हमारा E P E T E R क्या है। सबसे पहले देखते हैं हमारा ई आर। ई आर क्या है, मेरा रोड स्ट्रेच है। ये कैसे निकलता है, ये मेरा सिंपल वही, अ, यंग मॉडुलस वाला जो फॉर्मूला रहता है, stress is equal to stress मेरा क्या होता है, फोर्स अपॉन एरिया, ई मेरा यंग मॉडुलस और स्ट्रेन हुआ मेरा डेल एल अपॉन एल। यही मेरा फॉर्मूला रहता है ना किसी भी मटेरियल का, कि मेरा stress is directly proportional to strain, तो मेरा क्या आ जाता है, यंग मॉडुलस आ जाता है बीच में एज अ कांस्टेंट, जो कि मेरा ई रहता है। ई मेरा स्टील के लिए क्या रहता है, थर्टी इंटू टेन की power six P S I रहता है। ठीक है, क्लियर। तो इसमें मेरा क्या हुआ, ये अगर मैं ये डेल एल है ना जो मेरा, ये डेल एल ही मेरे, मेरे को कैलकुलेट करना है, डेल्टा एल, यही मेरा क्या है ई आर एक्सपेंशन, क्योंकि change in length is E R, यही चेंज इन लेंथ ही तो हमें कैलकुलेट करनी है, tubing stretch change in length. Clear. तो मेरा ई आर क्या हुआ, ई आर क्या हुआ, ई आर इसको ले लिया, डेल एल की जगह मैंने ई आर पुट कर दिया, बाकी सब इधर भेज दिया, एफ अपॉन ए, एल ऊपर ई नीचे। क्लियर, सिंपल। ये चीज़ मैंने यहीं की यहीं रखी, बाकी सब इधर भेज दिया, इसकी जगह अब मैं लिख रहा हूँ ई आर। इतना क्लियर। एफ क्या है मेरा, जो कि मेरा फोर्स लग रहा है, जितना मेरा फोर्स लग रहा है, तो इसमें मैं एक वो अजम्पशन मांग लेता हूँ कि मेरा एरिया ऑफ प्लंजर है जो ग्रोस एरिया, पूरे एरिया ऑफ प्लंजर पे लग रहा है मेरा फोर्स। तो जो मेरा वेट ऑफ फ्लूइड है ना, वेट ऑफ फ्लूइड किस पे लग रहा है, एरिया ऑफ प्लंजर। जो मेरा फोर्स होगा वो होगा वेट ऑफ फ्लूइड, जितना भी मेरा वेट ऑफ फ्लूइड लग रहा है इतना weight of fluid, weight of fluid मेरा क्या होगा, P F into area of plunger. ऐसे नहीं होगा कि weight of fluid into area of plunger, नहीं, मेरा ये रहेगा, ठीक है। पी एफ क्या है मेरा, मेरा जो भी हेड है किसका, फ्लूइड का, फ्लूइड का जो भी मेरा हेड है इनटू एरिया ऑफ प्लंजर, इस एरिया ऑफ प्लंजर पे इतना मेरा फोर्स आ जाएगा लग रहा है, क्योंकि मेरा फोर्स लग रहा है तभी तो मेरा रोड स्ट्रेच हो रही है, उसको नीचे की तरफ धकेल रहा है, तो तभी मेरी क्या हो रही है, रोड स्ट्रेच हो रही है। तो P F into A P divide by, ये एरिया किसका था मेरा, रोड का एरिया था, ये लेंथ किसकी थी मेरी, रोड की लेंथ थी, ठीक है। तो ए आर लिख दिया मैंने इस एरिया को, तो ये मेरा एल क्या थी, लेंथ ऑफ रोड, और ए आर क्या है मेरा, area of road, A P क्या है मेरा, एरिया ऑफ प्लंजर। इतना मेरे को क्लियर है। तो ये हो गया मेरा P F into A P A R into L upon E. अब ये जो मेरा पी एफ है इसको मैं लिख सकता हूँ पॉइंट फोर थ्री थ्री, वही जो मेरा प्रेशर का फॉर्मूला रहता है हेड का, gamma of fluid into D. D क्या है मेरा, डी मेरा वर्किंग है, जहाँ तक मेरा लेवल रहेगा ना, मैं यहाँ से यहाँ तक इतना ही लूँगा मैं हेड, ठीक है। ये एक तरह से इसकी अजम्पशन ले लो, मेरा डी यहाँ तक, जहाँ तक मेरा वो है, क्या बोलेंगे इसको, डायनेमिक लेवल ऑफ लिक्विड। मैंने बताया था क्या होता है डायनेमिक और स्टैटिक लेवल। मेरा कहाँ तक, यहाँ तक मेरा एनलस, केसिंग एनलस में भी भरा रहेगा डायनेमिक लेवल तक, और ट्यूबिंग में मेरा यहाँ तक ऊपर तक रहेगा, ठीक है। तो केसिंग एनलस में जहाँ तक, केसिंग एनलस में जहाँ तक मेरा लेवल रहता है वो मैं बोलता हूँ मेरा क्या है, डायनेमिक लेवल है। और ये मेरा जो पंप रहता है वो डायनेमिक लेवल में, मतलब समझ रहना चाहिए हमेशा फ्लूइड में, तो इससे नीचे रहता है। डायनेमिक लेवल मैं डिस्कस कर चुका हूँ क्या, तो वो छोड़ो। तो ये point four four three into gamma fluid into D, तो मेरा डी यहाँ तक हो गई मेरी क्या, फ्लूइड की लेंथ तक, जहाँ पे मेरा फ्लूइड का लेवल है वहाँ तक D, divide by area of rod L into E, ठीक है। यहाँ पे कहीं अजम्पशन ले लेते हैं कि मेरा जो डी है ना वो बिल्कुल क्या है, पंप के एकदम जहाँ मेरा पंप लगा हुआ है ना वो बिल्कुल बिल्कुल सबमर्ज है, यानी कि जस्ट सबमर्ज है, यानी कि मेरा जो मान लो ये पंप है और ये मेरा फ्लूइड लेवल है, जस्ट यहीं पे लगा हुआ है मेरा फ्लूइड लेवल, तो मेरा कहीं अजम्पशन ले लेते हैं D is equal to L, ठीक है, D is equal to L के समझ वो ले लेते हैं, अजम्पशन ले लेते हैं। तो मेरे यह क्या हो गया पॉइंट फोर थ्री थ्री, मतलब ले लेते हैं, अब हम डी रखेंगे, ठीक है, या अगले में चेंज कर देंगे, एल लिख देंगे। अब देखो ये मेरा पी एस आई में है, ये मेरा पी एस आई में है, ये मेरा किसमें है, यहाँ पर एक चीज़ रह गई, एरिया ऑफ प्लंजर रह गया ए पी, क्या रह गया मेरा, ऊपर से एरिया ऑफ प्लंजर रह गया। तो ये मेरा पी एस आई में, ये पी एस आई में है, cancel P S I, P S I, units units balance कर रहे हैं। Inch square, inch square cancel. ये एल मेरा किसमें है, फीट में, एल मेरा फीट में है, तो ई आर मेरा किसमें आएगा, फीट में आएगा। पर जब मेरी ये रोड स्ट्रेच रहती है ना, ज़्यादातर फीट में, फीट बड़ा यूनिट हो गया तो मैं इंचेस में लेता हूँ, ठीक है, सिंपल सी बात है, इंचेस में लेता हूँ। तो मैं इस फीट को किसमें मल्टीप्लाई बाय ट्वेल्व कर देता हूँ, सिंपल। यही मेरा फॉर्मूला बनता है रोड स्ट्रेच का, ठीक है, क्लियर। सिंपल वही वाला जो अपना लग रहा है, क्या लग रहा है, ये वाला फॉर्मूला लग रहा है। अरे कहीं आपको रोड स्ट्रेच का आता है, कोई क्वेश्चन आता है यूनिट्स वगैरह में कहीं पे भी घुमा देते हैं, तो सिंपल ये वाला फॉर्मूला उठाना। बस ये याद रखना कि ये मेरा डी लेते हैं यहाँ पे, मतलब यहाँ तक लेते हैं। अगर क्वेश्चन में, क्वेश्चन में मेंशन हो, मेंशन होगा D is equal to L, तभी लगाना मेरे को D is equal to L, यानी कि पंप जस्ट सबमर्ज है, समझे। Area of plunger L E twelve, area of road, ठीक है। सिमिलरली ट्यूबिंग के लिए होता है मेरा, जो ट्यूबिंग के लिए होता है E T, E T tubing के लिए मेरा क्या होगा, point four three three fluid into D into area of plunger divide by A R, और क्या रह गया, L upon E into twelve. मेरा सिमिलरली ट्यूबिंग के लिए होता है, यहाँ पे ए आर की जगह सिर्फ ए टी आ जाता है। और ई टी मेरा जीरो कब होता है, अगर मेरी ट्यूबिंग क्या है एंकर्ड, ट्यूबिंग अगर एंकर्ड है आपकी तो ई टी मेरा जीरो सीधा, ठीक है, ई टी मेरा किसका जीरो। अब दे, अब रह गया बस मेरा प्लंजर ओवर ट्रैवल निकालना, E P, E P plunger over travel निकालना। ये मेरा किससे निकलता है, इसके कोरिलेशंस गिवन है। ये कहाँ मिलेंगे आपको, कर्मिट ब्राउन में मिलेंगे, कर्मिट ब्राउन में, कर्मिट ब्राउन में आपको प्लंजर ओवर ट्रैवल कैलकुलेट करने के कोरिलेशंस मिल जाएँगे। गेट के पेपर में आया तो कोरिलेशन गिवन रहेगा, या फिर ईपी प्लंजर ओवर ट्रैवल सीधा सीधा बोल देगा कि मेरा इतने इंचेस हैं तो आप कैलकुलेट करो, ठीक है। तो वो कोरिलेशन मैं करवा नहीं रहा क्योंकि वो इम्पोर्टेंट नहीं है। अगर आपको देखने हैं तो सीधा सीधा देखो। अभी मैं क्या अज्यूम करके चल रहा हूँ, अगर गेट के पेपर में क्वेश्चन आता है तो ईपी की वैल्यू गिवन रहेगा, या फिर कोई इक्वेशन दे देगा जिसमें पुट करके ईपी की वैल्यू, ठीक है। कर्मिट ब्राउन में है चार पाँच इक्वेशन है, चार पाँच कोरिलेशन गिवन है ईपी कैलकुलेट करने के, ठीक है। अगर आपको पढ़ना है तो वहाँ जाइए कर्मिट ब्राउन में, ठीक है। तो ये था मेरा क्या effective stroke length, effective stroke length calculate करना, ये मेरा सिंपल स्ट्रेस और स्ट्रेन वाले फॉर्मूले से निकलते हैं, ई टी ई आर वाले से, और S plus E P minus E T plus E R, ठीक है। अब हम देखेंगे अपना, ये मेरा हो गया Effective Stroke Length. इसके बाद हम देखेंगे अब अपना motion of a of sucker rod pump, motion of sucker rod pump देखेंगे इसके बाद हम, ठीक है। वो हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। हमारे मोशन, पंपिंग मोशन कैसा रहता है, pumping motion in the sense, फिर पंपिंग मोशन देखने के बाद हम क्या देखेंगे, हमारा पी पी आर एल यानी peak polish rod, M P R L यानी कि मेरा इस रोड पे पीक लोड कितना रहेगा, मिनिमम लोड कितना रहेगा, और जो मैंने काउंटर बैलेंस देखा था ऊपर, वो काउंटर बैलेंस कितने वेट का होना चाहिए, और power of sucker rod pump, ये चीज़ें देखेंगे। अब इक्वेशंस वाला पार्ट चलेगा सारा, जो मेरा इक्वेशंस वाला है उसमें वो वाला पार्ट चलेगा, तो नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो बेसिकली इस वीडियो में हमने क्या देखा, हमने Effective Stroke Length देखी, सिंपल सी Effective Stroke Length. ये मेरी इसमें S plus E P minus E T plus E R, मेरे को पता लग गया है माइनस क्यों हो रहा, प्लस क्यों हो रहा, और ए टी ई आर मेरे को किसने सिंपल, सिंपल ये वाले फॉर्मूले से क्या कर देना, मेरे को कैलकुलेट कर देना, फालतू कुछ नहीं है इसमें। ओके, अब नेक्स्ट वाली वीडियो में देखते हैं हम हमारा पंपिंग मोशन, ठीक है। Thank you.